हुआ हुआं है एलोग एथरीवन वेलकम टू चाना क्या इसकाड में पतना टॉपीक अफ़ डेसेशन आज की सेंने हम बात करेंगे अबाउट रसिया यूक्रेयन वार तू यर्स ऑफ रसिया यूक्रेयन वार हैज इन कंप्लिटेट आज की सेसन में हम बात करेंगे कि आखिर इस वार का क्या मेजर जियो पॉलिटिकल जियो एकॉनमिक्स इस वार का क्या चेंज देखिने को मिला है इस्पेसली इन यूरोपियन जोन इन तमाम बातों पर आज की सेसन में हम डिसकेसन करेंगे सो लेट्स बिगन दा सेसन तो रिसेंटली टू यूर्स अफ रॉस्या उक्रीन वार हैज में कंप्लिटेट अन फर्वरी ट्वंटी पॉर्ट टू तू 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 रॉस्या इंड़ेश्ट वार इन यूरोप इस व्ल्ड वार टू इस नो व्ल्ड वार टू के बाद अभी तक ऐसा कोई इसके आसार नहीं दिख रहे है कि यह कब खतम जाके होगा और जिसके बहुत सारे निगेटिव कंसेक्वेंसेस देखने को मिल रहे हैं कुछ लर्निंग लेसंस भी मिल रहे हैं यूरोपियन कंट्रीज को अब इस वार के कारण की लैक्स ओफ जो उक्रेनियन थे वो डिस्प्लेस हुए है जियो पलिटिकल सिनारियो चेंज हुआ है सप्लाइचेंड डिस्रप्ट हुआ है जिसके कारण से इंफलेशन बढ़ रहा है फुट प्राइस बढ़ रहे हैं इसके मेजर कंसेक्वेंस क्या है तो जियो पलिटिकल जियो एकॉनमिक मेजर कंसेक्वेंस है जो की पूरे वर्ल्ड ओवर पर देखने को मिल रहा है इस्पेसली ओन यूरोपियन कंट्रीज सबसे बढ़ा अगर एकॉनमिक प्रावलम देखे तो जो सप्लाइचेंड डिस्रप्ट हुआ था जिसके कारण फूर्ड इंफलेशन काफी बढ़ा था वाइल प्राइस बढ़ने लगे थे बहुत सारे लोग माइग्रेट करने लगे थे इधर उदर जाने लगे थे यह सब सब्सक्राइच इसके मेजर कंषेक्वेंस थे थती है टेन विली कम टूद मेंइन पॉयंट कि कि क्या इस से लोग जो अगर इसका मतले था घूंझ तो तेंशन जो था बिविन ये रुक्रेयन रस्या इसलेट इन लेट 2013 ओबर ए लैंड मार्ग पोलिटिकल एंड ट्रेट दिल्वित यूनियन अफ्र दिस रस्या इन्वेड रुक्रेयन और चैप्चर द रुप्रिम्या विच वाज पार्ट अउक्रेयन अच्छिंग अच्छ टूसर्ट रुस्या इन्वेड़ रुक्रिमिया on the pretext that it was defending its interests and the Russian speaking citizens। और इसलिए रravast चैप्चर करनिया अब जैसे ही क्री मिया को रौड़क्रिम्या कप्चर करता है। अफर दाट शौतलीश स्प्राटर दाट अ प्रो रुसियन सेपराटिस्ट इन यूक्रेयन दोन्स्टिक और लुहांस्टिक रिजन डेकलियर दियर इंडिपेंदेंस फ्रॉम कीव दे कैपिल उक्रेइन और यूक्रेइन इसे रेकेगनाइज कर दिया इनकी इंडिपेंडेंस को कीव और मोस्कोव नाइज कीव और मोस्कोव और मिन्सेट नहीं करन बहुत सारे थे और यहां से एक ऐसा वार स्टार्ट होता है जो अभी तक चल रहा है और आने वाले टाइम में भी अब क्या यह सच में खतम होगा कभी खतम होगा इसका कोई इस्टीमेटेड एकाउंट नहीं है कोई ऐसा फ्यूचर इंसाइट इसमें नहीं देखने को मिल रहा है किया पीस मेंटेन यहां हो सकता है अब हम बात करते हैं प्रमुक यह कारण है रस्या वांटेड अ गारंटी यूक्रेइन कैं नेवर जॉइन नाटो जब यूक्रेइन ने डिक्लेयर क्या कि यूक्रेड इस गोइंट ज्वाइन नाटो तब यह major region बन गया कि रसिया कभी नहीं चाहता था कि युक्रेन जो है वो नाटो का member बने because again वहाँ पर US का influence हो जाता उस region में तो रसिया यह guarantee चाहता था युक्रेन से कि युक्रेन यह declare करे कभी भी नाटो को जोईन नहीं करेंगा रसिया में डिमांड था कि नाटो जो अपने एक्सपेंशन कर रहा है अपने डिफेंस पोर्सेस को बढ़ा रहा है वह फर्दर एक्स्टेंड कर रहा है सोवियत रिपब्लिक की तरफ उसे वह कंट्रोल करें उसे वह स्टॉप कर देंगे एस्पेशली इन युक्रेणियन जोन रसिया वांट नाटो आर्मस आउट ऑफ इस्टॉर्ण रसिया अपने एक्सपेंशन तो करी रहा है जो अपने मिल्टरी सिस्टम को बढ़ा रहा है उसे भी स्टॉप करें रसिया वांट बैन नाटो मिसाइल विदिन स्ट्राइकिंग स्ट्राइकिंग डिस्टेंस रसिया और नाटो मिंबर्स कंट्रीज तो उसके बीच में कोई भी मिसाइल नहीं रहना चाहिए उसपे बैन चाहता था नाटो रसिया पर देमोंस्ट्रेटरटिज इपन इस इन्वाल्वब्मेंट इन उक्रियन प्रोवाइदिंग वेपन तो वो रस्यां सिकूरेटी के थ्रेट के लिए था था तो यह कुछ ऐसे पॉइंट्स थे जिसके वज़े से रस्या काफी जाया चिंता हम अगशन था रस्या को इन पॉइंट्स के कारण तो रस्या चानता था कि युक्रियन जो है वह नाटो को जोईन ना करे नाटो जो अपने एक्सपेंशन कर रहा है उसे वह स्टॉप करे जो बेसिकली जो कह सकते हैं कि जो मिसाइल स्ट्राइकिंग रेंज में हैं उसे वह डिप्लॉई ना करें उस पे बैन लगे इन सब पॉइंट्स के कारण जो रस्या का एक्सपेक्टेशन था वह फुल्फिल जब नहीं हुआ तो फाइनिली रस्या ने इन्वेड किया और रस्या चाहता था कि जो इस्टर्न यूक्रेइन का रिजन है उसे इंडिपेंडेंस परदान के आ जाए जिससे रस्या नहीं रस्या ने भी फरवरी 2022 में रखे कर दिया था रस्या से यूक्रेइन यूक्रेइन को बेसिकली ऑटोनोमी परदान किया जाए और चुकि यह हो नहीं रहा था तो रस्या के कहना था कि यह मिंस्टेक एग्डिमेंट का वाइलेशन है क्योंकि इस टर्न जो यूक्रेइन जो वो प्रो रस्यान है और उन्हें इंडिपेंडेंस मिला ज़रूरी है तो यह सब मेजर रिजेन थे कि रस्या ने इंवेड किया यूक्रेइन में अब इंपक्ट क्या रहा है of this war on the modern warfare क्या lesson मिले हैं लोगों को क्या major changes देखने को मिले है तो सबसे पहला जो focus रहा है go small यह अब बड़े-बड़े tanks सी यूज नहीं किया जाने अब छोटे-छोटे drones यूज किया जा रहे है और इसका परिनाम था कि जो drone industry है उसमें huge jump देखने को मिला है instead of tanks and planes nimble drones have emerged as a conflict weapon of choice unmanned craft give commander on both side an aerial view of the battlefield allowing them to monitor the enemy movement in the real time Ukraine's use of inexpensive uninhabited maritime vehicle UMV to target Russia's black sea fleet has popularized remote control weapon by the sea and the privacy of drones has set up another kind of competition the race to disable them through signal jamming according to some estimate global drone market is expected to reach 260 billion by 2030 growing almost tenfold from the year before Russia full-scale invasion कि आप देख सकते हैं कि यह जो वार का जो सिनाडियो रहा है काफी अलग रहा है कोई बड़े बड़े टैंक्स नहीं है यूज किया रहे है यहाँ व्यूज किया रहे है यूज किया जा रहे है उसमें 10-fold in इंक्रीज देखने को मिलेगा by 2030 ऐसा इस्टिमेट बताया जा रहा है 260 बिलियन डॉलर का होगा तो यह वार का एक नया कह सकते एक नया सिनारियो देखने को मिल रहा है गो इस्मॉल आफ्टर देखने को मिला यह वार सांथ हो गया ग्रूप ऑफ सेवे नेशन हैब इंप्रेसिव एरे अप संक्षान ओर रस्या ओर अवर पास्ट तू यह ब्लॉक्ट मॉच्व अच्व अक्सेस टू इंटरनेशन फिनिस्टम इमोबिलाइग सेंट्रल बैंक रिजर्ट्स और इंटिटीज बट फार फ्रों इंपोजिंट मैसिव और सेवरी कंसेक्वेंस देव नाइधर डिटर्ट रस्या ओर नॉर लेड तो क्लाप्स और इस एकॉनमी और इस पार्टली बिकॉज और कंट्रीज अबिलिटी तो करकंवेट रिस्टिक्शन और मिटिगेट दियर एक् इस ते स्किल रस्या कंटीनिव कर रहा है वार सप्लाइचेन इंडिपेंडेंस इस पारमाउंट इस अब से जाधे एफेक्ट अगर हुआ था इस ते तो सप्लाइचेन दो वार है एक्सपोज दे क्रिटिकल इंपोर्टेंस ऑफ डॉमेस्टिक्श अप्लाइचेन आप यह क्योंकि ग्लोबल लेवल पर ऐसे कभी भी वी वार हो सकते हैं धास्वाइच्टिक सप्लाइच बहुत इंपोर्टेंट है जब युक्रेन को चाहिए था सप्लाइचेन तो उसे अपने फ्रेंट से हल्प नांगना पड़ा जबकि रसिया ने जो डोमेस्टिक लिए करके रहा था वहीं से वो क्रिएट कर रहा था तो रसिया के पास यह एक अलग एडवाइंटेज था आफ्टर दैट स्टार्ट कर रहे थे डोमेस्टिक चीजे डेवलप करना स्टार्ट किया उन्होंने रही री इनर्जाइज दा यूरोप यूस मिलिटरी अलाइंस नाटो एट इस ओपन दोर और इंक्लूजन आफ स्विदेन एंड फिलनेंड यूरोप अट दे सेंटर अफ न्यू आर्म र यूरोप इंटो यूक्रीन और यूएस के जो अलाइंस से वह लगतार वेपन प्रवाइड कर रहे है उक्रेन को डेवलप्पेंट आफ चाइना अच्छी चाइना आप चुकि चाना यूस का कंफिक चल रहा तो यहां पे अब एक अनदर आख्स डेवलप ओडा है रसीया औ सब्सक्राइब कर रहे हैं तो यह बिसीकली एक माइड़ाइब कर रहे हैं तो यह बिसीकली क्या सकते हैं जो मेजर कुछ जियो पॉलिटिकल्स इंटैक्ट थे रस्या यूक्रेयन वार का तो अभी रिसेंटली इसका दो साल कंप्लीट हो गया है लेकिन आने वाले टाइम में भी ऐसा कोई फ्यूचर इंसाइट नहीं दिख रहा है कि यह कब सांथ होगा कब इसका सब्सक्राइब के आएगा आयोब आपको यह सिद्ये समाझ में आए होंगी सो तैक्स आल पर टुड़े थेंक्यू